नमस्कार दोस्तों, CoachUp Edu एक बार फिर से आपका स्वागत करता है। हम वापस आ चुके हैं अपने इकोनॉमी सीरीज के साथ। अभी तक हमने LECTURE 1 कंप्लीट किया था, जिसमें आप, मैंने आपको बेसिक इंट्रोडक्शन बताया था। आज अपन LECTURE 2 के साथ बढ़ेंगे, जिसमें मैं आपको बैंकिंग के टर्म्स बताऊँगा, जो रेट्स वगैरह होते हैं उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए चालू करते हैं अपन। तो चालू करने के लिए अपने को एक चीज जानना पड़ेगा कि जो सबसे बड़े, सबसे बड़ा बैंक होता है वो कौन सा होता है? आरबीआई, जो होता है इंडिया का सेंट्रल बैंक। आरबीआई मतलब होता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। ये कब बना था? 1935 में बना था, ठीक है। एक्ट आया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, उसके थ्रू में बना था। Government of India act, government of India act 1935 के एक्ट के थ्रू में बना था, ठीक है। तो आरबीआई का काम क्या रहता है, वो क्या होता है, बैंक का रेगुलेट करता है, ठीक है। Act as bank regulator, bank के काम धाम है वो कैसे काम करेगा वो सबको देखता है, रेट्स वगैरह डिसाइड करता है। और दूसरा काम ये करता है इन्फ्लेशन टारगेटिंग। इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन मतलब महँगाई, महँगाई को देखता है कि महँगाई हद से ज्यादा ना बढ़ जाए, उस चीज को ये देखता है, ठीक है। तो अब एक चीज होती है कि रेट्स वगैरह डिसाइड करता है, तो रेट वगैरह आप आज अपन जानेंगे। रेट जानने के लिए हमको एक चीज जानना पड़ेगा कि रेट डिसाइड आखिर होता कहाँ से है। तो आरबीआई की एक कमेटी होती है, एमपीसी बोलते हैं, monetary policy committee, policy committee, ठीक है। ये कब बनी थी? ये बनी थी 2016 में। 2016 में मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बनी थी। यही जो है सारे रेट्स वगैरह को, जो भी रेट होते हैं वो सबको डिसाइड करती है। रेपो रेट हो गया, रिवर्स रेपो रेट हो गया, आपका बैंक रेट वगैरह हो गया, ये डिसाइड करती है, ठीक है। तो अपन उसको देखते हैं। अब चलिए रेट्स वगैरह को देखते हैं। रेट्स वगैरह देखेंगे तो रेट्स में अपन चालू करते हैं। सबसे पहले सीआरआर एसएलआर मैंने आपको बता दिया था इससे पहले वाले LECTURE में। आज अपन जो इन्फ्लेशन भी मैंने बता दिया था आपको, तो अपन चालू करेंगे बैंक रेट से, ठीक है। शुरुआत होता है बैंक रेट। ध्यान से बस शिद्दत से इसको बैठ के समझते जाइएगा, बस समझने वाला कॉन्सेप्ट क्लियर करने वाली चीजें ही है ये, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बताया, यहाँ पे सबसे बड़ा बैंक होता है आरबीआई, ठीक है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो होता है वो सबसे बड़ा बैंक होता है। इसके नीचे में आते हैं एसबीआई हो गया, ठीक है, पीएनबी हो गया, एचडीएफसी हो गया। इस टाइप के जो शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स, जो नॉर्मल बैंक्स रहते हैं वो सब इसके अंडर में आते हैं, ठीक है। बातें क्लियर हो गई यहाँ तक। अब, अब इनके काम काज के लिए ये बैंक हो गया, ये बैंक हो गया, या ये बैंक हो गया, ये तीनों अपने अपने बैंक्स हो गए, ठीक है। इनको काम काज के लिए अगर ये पैसा देगा आरबीआई, ठीक है, आरबीआई अगर इनको पैसा देगा तो वो किस रेट पे देगा? वो देता है बैंक रेट पे, ठीक है, बातें ये चीज समझ लीजिए कि अगर नॉर्मली देता है आरबीआई कि हाँ ठीक है आप अपना काम चलाइए, साल भर का मैंने आपको इतना पैसा दे दिया, आप इसको रोटेट करिए और इसमें से पैसा कमा के अपना काम चलाइए, ठीक है। तो इसमें कुछ एक इंटरेस्ट बहुत कम होता है, तीन से चार परसेंट आसपास का इंटरेस्ट रहता है, इस पे ये देते हैं। अब इसमें अपने को जानने वाली क्या बात है, अपने को जानने वाली बात है, सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इसमें कोलेटरल नहीं लगता है, कोलेटरल नहीं लगता है, मतलब हमको गिरवी कुछ भी चीज नहीं रखना है इसमें, ठीक है। हमको इसमें गिरवी रखने की कोई जरूरत नहीं है, हमको बिना गिरवी के बैंक रेट पे पैसा मिलता है तीन से चार परसेंट, ठीक है, अपना कामकाज चलाने के लिए। यहाँ तक बात क्लियर हो गई। चलिए अगली चीज देखते हैं फिर अपन। अगली चीज जो हमारे काम की आती है वो आती है, अ, रेपो रेट। नंबर दो रेपो रेट, ठीक है। रेपो रेट ये समझना बहुत जरूरी है क्या होता है। बैंक रेट आपने समझ लिया कि नॉर्मल कामकाज के लिए आपको चाहिए, ठीक है। रेपो रेट क्या होता है, ये एक ऐसा रेट होता है, इसमें भी आरबीआई जो है वो अपने नीचे वाले बैंकों को पैसा देता है, ठीक है, अपने नीचे वाले बैंकों को पैसा देता है, ठीक है, बातें क्लियर हो गई। लेकिन ये कब देगा, हमको तो बैंक रेट पे मिल रहा है, हमको बैंक रेट पे मिल रहा है। अब हमारे पास मान लीजिए सौ करोड़ था, सौ करोड़ हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, हमको अब तुरंत के लिए कोई प-, कुछ पैसा चाहिए अपने आप को रोटेट करने के लिए, ठीक है, तो इस केस में हम इसको लेंगे, ठीक है, रेपो रेट को। इसमें सबसे मेन चीज ये होती है कि ये होता है शॉर्ट टर्म, शॉर्ट टर्म। अब आप पूछेंगे कि शॉर्ट टर्म क्या होता है। शॉर्ट टर्म का मतलब होता है एक दिन से लेके अट्ठाईस दिन तक। बातें क्लियर? एक दिन से लेके अट्ठाईस दिन तक का के समय के लिए हमको अगर कुछ लोन चाहिए तो वो अपन रेपो रेट, रेपो रेट में लेंगे, ठीक है, बातें क्लियर हो गई। यहाँ से इनके पास पैसा आ रहा है और इसका परसेंटेज समथिंग समथिंग अराउंड सात परसेंट आसपास पे रहता है, ये आप समझ के चलिए, ठीक है, सात परसेंट आसपास पे रहता है। अब इसमें हम लोग को जानने वाली बातें क्या है, जानने वाली बातें ये है कि हमको कोलेटरल रखना पड़ता है या नहीं। जी हाँ, हमको ब्याज देना प-, हमको उसमें गिरवी रखना पड़ेगा, इसके लिए हमको गिरवी रखना पड़ेगा। गिरवी में क्या क्या चीजें आएँगी, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज आती है, आपके बॉन्ड्स वगैरह हो गए, ये सब चीजें हम गिरवी रख सकते हैं आरबीआई के पास। बातें क्लियर हो गई आपको, ठीक है, समझ में आ गया। अब दूसरी बात यहाँ पे आती है कि इसको कौन-कौन ले सकता है।
रेपो रेट पे लोन कौन कौन ले सकता है? तो पहला चीज हमने देख लिया कि ये बैंक ले लिया एसबीआई, ठीक है। दूसरा चीज अपन ये देख लें कि NBFC, non banking finance companies जो रहती हैं, जैसे हो गई ये एलआईसी वगैरह हो गई, ये बैंकिंग वगैरह काम थोड़ी करती है, लेकिन फाइनेंस कंपनीज है, ये भी ले सकती है। एक और चीज आ जाता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चाहे तो भी वो रेपो रेट पे आरबीआई से पैसा ले सकता है। बातें क्लियर हो गई? बातें क्लियर हो गई, ठीक है। अब इसमें एक और चीज आपको जानने वाली चीज ये है कि इसमें अपने को मिनिमम, मिनिमम पांच करोड़ देना पड़ता है। मिनिमम, मिनिमम अमाउंट जो है वो पांच करोड़ है और मैक्सिमम जो है वो तो अनलिमिटेड है, आपको जितना लेना है आप उतना ले सकते हो, ठीक है। बातें क्लियर हो गई। अब मैंने आपको कल एक कॉन्सेप्ट बताया था, आपको याद होगा शायद, सीआरआर और एसएलआर वाला। सीआरआर और एसएलआर वाला बताया था, ये हो गया सीआरआर जो कि लगभग लगभग चार परसेंट आसपास रहता है, लेकिन, लेकिन ये किसके पास रहता है, आपको इसको आरबीआई में जमा करवाना पड़ता है, ठीक है। यहां तक क्लियर हो गया। दूसरी चीज मैंने आपको बताई थी एसएलआर। एसएलआर जो था वो लगभग बीस परसेंट आसपास मैंने बताया था। ये गोल्ड के फॉर्म में या, अ, बॉन्ड्स के फॉर्म में या कैश के फॉर्म में ये बैंक के पास ही रहता था, ठीक है। अब बात यहाँ पे आ जाती है कि आप इसमें से ये जो बीस परसेंट आपने जमा करके रखा है अपने टाइम के लिए, क्या आप उसमें से निकाल के कोलेटरल दे सकते हो? तो उसका आंसर होता है नहीं, आप एसएलआर को इस केस में नहीं टच कर सकते, ठीक है। आप एसएलआर में, एसएलआर को इस कंडीशन में टच नहीं कर सकते, वो वैसा का वैसा ही रहेगा, ये अपन टच ही नहीं कर पाएंगे, ठीक है। बातें क्लियर है यहाँ तक? उम्मीद करता हूँ आपको रेपो रेट समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब तीसरी बात अपन करते हैं, रेपो रेट में आपको जो समझने वाली चीजें हैं उसको देखिए एक बार, ठीक है। रेपो रेट में समझना आपको ये चीज है कि रेपो रेट अपन इस्तेमाल कहाँ करते हैं, ठीक है। आरबीआई जो होता है, हमने ये चीज अभी तक समझा कि आरबीआई जो है वो बैंक्स को पैसा देती है और गवर्नमेंट वगैरह जो भी है जिसको भी पैसा देती है, मान लीजिए वो उसको सात परसेंट आसपास में देती है, यहाँ पे नहीं चल रहा, यहाँ नहीं, सात परसेंट आसपास में देती है वो, ठीक है। सात परसेंट में अगर उसने बैंक को पैसा दिया, अब उसको क्या करना है, हमने इन्फ्लेशन वाली बातें की थी उस दिन, ठीक है, उस दिन मैंने रेट्स की बातें की थी। अगर यहाँ पे अपन पहला केस लेके चलते हैं कि इन्फ्लेशन जो है वो बढ़ा हुआ है, ठीक है, इन्फ्लेशन जो है वो बढ़ा हुआ है, इन्फ्लेशन बढ़ा है मतलब डिमांड बढ़ी हुई है, डिमांड बढ़ी है मतलब लोगों के हाथों में पैसा है। अब इन्फ्लेशन को कम करना है तो लोगों के हाथों से पैसा छीनना पड़ेगा। पैसा छीनने के लिए क्या करेगा, जो आरबीआई सात परसेंट पर लोन देता था उसको सीधा कर देगा वो पंद्रह परसेंट पे, ठीक, पंद्रह परसेंट में वो कर दिया। तो इसको एसबीआई को यदि पंद्रह परसेंट में मिल रहा है और एसबीआई अपने कस्टमर्स को दे रहा था एसबीआई अपने कस्टमर्स को नौ परसेंट में दे रहा था तो ये भी जस्ट डबल कर देगा। नौ परसेंट को ये अट्ठारह परसेंट कर देगा, भाई इसको भी तो बीच में कमाना है ना कुछ तो वो भी कर देगा। अब जो लोन लोगों को नौ परसेंट में मिल रहा था, नौ प्रतिशत मिल रहा था, वो अब उसको अट्ठारह परसेंट में लोगों को लोन मिलेगा तो कोई लेना चाहेगा? नहीं लेना चाहेगा। अगर इंसान लोन नहीं लेगा तो उनके हाथों में पैसा नहीं आएगा, उनके हाथों में पैसा नहीं आएगा तो भाई हो गई, लोगों के हाथों से पैसा छिना गया। बस इसी चीज को कॉन्सेप्ट अपने को समझना था, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने का शुरुआत अपन ये करते हैं, अगली चीज, अगली चीज अपने को जानना था रिवर्स रेपो रेट, ठीक है। तो रिवर्स रेपो की बात कर लेते हैं। रिवर्स रेपो रेट क्या होता है? आपको एक चीज समझ में आ गया, रेपो रेट समझ में आ गया। रिवर्स रेपो का मतलब ये होता है कि रेपो रेट जो रहता है उसका जस्ट अपोजिट, ठीक है। रेपो रेट को अपन पॉलिसी रेट भी बोलते हैं, ये भी चीज याद रखिएगा आप लोग। रिवर्स रेट को अपन पॉलिसी रेट भी बोलते हैं, ठीक है। बातें क्लियर हो गई। अब रिवर्स रेपो क्या होता है, फिर से अपन वही डायग्राम लेके चलेंगे। ये हो गया आरबीआई, ये हो गया एसबीआई और ये हो गया कस्टमर, ठीक। आरबीआई एसबीआई को लोन दे रहा था, मतलब एसबीआई को हाँ लोन दे रहा था सात परसेंट पे, ठीक है, और एसबीआई कस्टमर्स को लोन दे रहा था नौ परसेंट में। यहाँ तक की हमने बातें की थी अभी तक, ठीक है। अब बात होती है <coughs> एसबीआई के एसबीआई के पास मान लीजिए अभी फिलहाल में सौ करोड़ रुपए रखा हुआ है। सौ करोड़ क्या है? एनडीटीएल। एनडीटीएल क्या होता है? Net deposit and time liability. मैंने आपको बताया था डिपॉजिट लायबिलिटी होता है current account, saving account, DD वगैरह, ठीक है। टाइम लायबिलिटी जो टाइम के हिसाब से चलता है वो होता है आरडी एफडी वगैरह, ये सब चीजें चलता है, ठीक है। तो इन सबको मिला के अभी फिलहाल एसबीआई के पास सौ करोड़ रुपए है, ठीक है। रेपो रेट की बात हम साइड कर देते हैं। दूसरी रेट होती है रिवर्स रेपो रेट, ठीक है। रिवर्स रेपो रेट में क्या होता है? रिवर्स रेपो रेट ये होता है, हमने समझा कि रेपो रेट होता है मतलब आरबीआई एसबीआई को दे रहा है, उसका जस्ट उल्टा हो जाएगा, मतलब यहाँ से थोड़ा अंदाजा हमको ये लग जाता है कि अब एसबीआई आरबीआई को वापस पैसा देगा, तो ये क्यों देगा भाई, वो तो उससे ले रहा है। अब आप एक चीज समझिए, रिवर्स रेपो रेट होता है रेपो रेट से एक परसेंट कम, ठीक है। रिवर्स रेपो रेट से होता है एक परसेंट कम, यानी कि ये हो जाएगा छह परसेंट। यहाँ मैं लिख देता हूं एक चीज, रेपो रेट जो रेपो रेट से एक परसेंट का कम होता है रिवर्स रेपो रेट। यहाँ तक बातें क्लियर हो गई। अब ये हो गया छह परसेंट। अब हमको एक चीज देख रहा है, हमको हमने ये चीज देखा था कि इन्फ्लेशन जो होता है वो बढ़ा हुआ है, इन्फ्लेशन बढ़ा हुआ है, एसबीआई के पास सौ करोड़ है, अगर वो यही चीज कस्टमर को देगा तो उसको नौ परसेंट पड़ेगा और यहाँ बैंक में देगा तो उसको छह परसेंट पड़ेगा। तो ये क्या करना चाहेगा एसबीआई, अपना जो लोन्स है वो कस्टमर लोग को देना चाहेगा, ठीक है। यही इसी के बदले ये छह को अगर कर देता है सीधा बीस परसेंट, ठीक है, छह को कर दिया बीस परसेंट, मतलब ये रिवर्स रेपो की बात कर रहे थे ना अपन, रिवर्स रेपो रेट की बात कर रहे थे, छह परसेंट से बीस परसेंट कर दिया। अब आप थोड़ा सा दिमाग लगा के खुद सोचिए कि अगर एसबीआई कस्टमर को देगा तो उसको नौ परसेंट का ब्याज मिलेगा, और वही आरबीआई में वापस पैसा देना चाहेगा, मतलब आरबीआई में वापस पैसा डालेगा वो एसबीआई, तो उसको बीस परसेंट का वो प्रॉफिट मिलेगा। तो कहाँ जाना चाहेगा एसबीआई? सीधी सी बात है कि भाई उसको बीस परसेंट यहाँ मिल रहा है तो वो वापस आरबीआई में ही पैसा डालना चाहेगा। तो यहाँ क्या हो गया, यहाँ मान लीजिए इसने नब्बे, एसबीआई ने नब्बे करोड़ इसको दे दिया आरबीआई को, बाकी दस करोड़ है कस्टमर में बांट दिया, तो आरबीआई के पास पैसा तो कम हो गया ना, तो लोगों के पास पैसा कम गया। बातें क्लियर हो गई। तो अगर इन्फ्लेशन होता है, यहाँ से हमको दो बातें समझ में आती है। अगर इन्फ्लेशन होता है तो लोगों के हाथ से पैसा खींचना है, तो रेपो रेट जो होगा उसको भी बढ़ाया जाएगा और जो रिवर्स रेपो होगा उसको भी बढ़ाया जाएगा। बातें क्लियर हो गई? बातें क्लियर हो गई? यही चीज होता है रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट। अब मैं आपको एक और चीज बताना चाहूंगा। एक और चीज बताने लायक ये है कि हम इसको बोलते क्या है। इसका एक टर्म होता है, ये रिवर्स रेपो हो गया या रेपो हो गया, ठीक है, इन दोनों को मिला के अपन बोलते हैं L A F, L A F, ठीक है। एल ए एफ मतलब क्या होता है? लिक्विडिटी, लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी, ठीक। लिक्विडिटी मतलब क्या होता है? पैसा, पैसे के बारे में बात कर रहे हैं, पैसे को एडजस्ट करने वाली चीजों को ही एल ए एफ बोलते हैं। <laughs> मार्केट में कितना लिक्विडिटी, कितना पैसा रहेगा, उसको एडजस्ट किसके थ्रू में होता है? रेपो रेट के थ्रू में होता है और रिवर्स रेपो रेट के थ्रू में होता है। बातें क्लियर हो गई यहां तक आपको? बातें क्लियर हो गई ना? चलिए ठीक है, अगर अब इससे अपन आगे बढ़ते हैं, आगे अपने को क्या चीज देखना है? आगे अपने को देखना है एमएसएफ, एक और टर्म। कितना टर्म ही टर्म है भाई इसमें, चलो कोई बात नहीं, हर टर्म का मैं आपको कॉन्सेप्ट बताऊंगा, आपको बस कॉन्सेप्ट ही तो याद रखना है, रटना थोड़ी है, आप बस कॉन्सेप्ट समझते जाइए। चौथी चीज जो होती है वो होती है M S F, marginal standing facility. अब आप पूछोगे ये क्या होता है सर, ये कुछ नया नया दिख रहा है अपने को। तो हमने अभी तक क्या चीज देखा, बैंक कैसे पैसा ले रहा था आरबीआई से, या तो वो बैंक रेट के थ्रू में ले रहा था, ठीक है, बैंक रेट में अगर उसको नहीं मिल पा रहा है तो मतलब बैंक रेट से अगर उसको ज्यादा चाहिए पैसा, शॉर्ट टर्म के लिए चाहिए, तो हमने देखा कि वो रेपो रेट में ले रहा था। यहां तक भी बातें क्लियर। अब आता है तीसरा केस। तीसरा केस ऐसा आता है कि यहां पे हो जाता है बैंक फेलियर।
बैंक फेल हो जाता है, मतलब समझिए सब डिपॉजिटर एक साथ पहुँच गए उसके पास पैसा लेने के लिए, एकदम इमरजेंसी वाली कंडीशन हो गई, तो उस टाइम पे ये क्या करेगा? कोई भी बैंक होता है, ठीक है, अब ये आ गया एसबीआई यहाँ पे, ठीक है, अब वो क्या करेगा, आरबीआई के पास जाएगा, वो बोलेगा सर मेरे को इमरजेंसी हो गई है एकदम, आप मुझे अभी के अभी इतना पैसा दो। तो बोलेगा देखो भाई इमरजेंसी वाला केस है तो इमरजेंसी वाला केस को मैं टैकल नहीं करूँगा, आरबीआई भगा देगा उसको। वो बोलेगा कि आप दूसरे के पास जाओ। तो आरबीआई ने अपना एक अलग विंडो खोल रखा है इसके लिए, ठीक है, अलग विंडो खोल रखा है, इसको अपन बोलते हैं एमएसएफ, ये अलग काउंटर है, ठीक है। तो अब क्या करेगा एसबीआई, इसके पास ना जाके, इसके पास नहीं जाएगा, वो जाएगा एमएसएफ वाले विंडो के पास, बोलेगा सर मेरे को पैसा चाहिए, मेरे को इमरजेंसी हो गई है, मेरे को अभी के अभी पैसा चाहिए, आप मुझे दो। तो ठीक है, मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी, हमको एक चीज ये समझ लीजिए कि इमरजेंसी वाला केस है तो लॉजिक सी बात है कि ये रेपो रेट से ज्यादा होगा, ठीक है, रेपो रेट से ज्यादा होगा, तो ये कितना होगा, रेपो रेट का एक परसेंट ज्यादा होगा। बातें क्लियर हो गई यहाँ तक? रेपो इमरजेंसी केस है ना भाई, आरबीआई ने जब भगा दिया, उसको साइड कर दिया, तो वो दूसरे के पास जा रहा है, तो बेशक ब्याज तो ज्यादा लेगा ही वो उससे, तो वही चीज होता है, एक परसेंट ज्यादा रहता है। अब यहाँ पे बात आ जाती है, अपने को मेन चीज जो जानना रहता है हर जगह, वो रहता है कोलेटरल, गिरवी। कोलेटरल क्या यहाँ पे रखना पड़ेगा, बोलेंगे तो जी बेशक हमको यहाँ पे रखना पड़ेगा, इमरजेंसी वाली केस है भाई, रखना पड़ेगा। अब यहाँ बात आ जाती है कोलेटरल वाले टाइम में कि सीआरआर और एसएलआर को मैं टच कर सकता हूँ क्या, सीआरआर, सीआरआर और एसएलआर को मैं टच कर सकता हूँ क्या? तो सीआरआर तो मेरे पास है ही नहीं, ये किसके पास है, आरबीआई के पास है, मैं छू ही नहीं सकता, आरबीआई देगा ही नहीं मेरे को। दूसरी बात आती है कि एसएलआर को क्या मैं छू सकता हूँ, तो बोलेगा कि 20% जो ये रहता है इसमें से कुछ, कुछ को मैं टच कर सकता हूँ, और वो कुछ कितना होता है, 0.75% ऑफ एनडीटीएल। इसके पास जितना पैसा है, net, net, uh, demand and time liabilities के पास जितना है उसका 0.75% मैं इसमें से निकाल के उसको गिरवी रख के वहाँ से पैसा ले सकता हूँ। बातें क्लियर हो गई यहाँ तक? एमएसएफ, ठीक, इसको मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ये हो गया यहाँ पे तीसरा केस हो गया एमएसएफ का, ठीक है। इस पे आप एक चीज बस याद रखिए कि यहाँ पे आपको मिनिमम, मिनिमम जो है वो 1 करोड़ तक का ही लोन मिलेगा और मैक्सिमम जो है वो है 0.75% एनडीटीएल का, वहीं तक का लोन मिलेगा। बातें क्लियर हो गई आपको? बातें क्लियर हो गई? तो हमको एक चीज समझ में आ गया कि सबसे कम जो रेट होता है वो होता है बैंक रेट का, क्योंकि नॉर्मल रह रहा है, उसमें कोलेटरल की जरूरत पड़ती नहीं है, वो सिंपल हमको लोन दे दिया, हमको ब्याज देना है उसमें, ठीक है। यहाँ तक बातें क्लियर हो जाती है। दूसरा आता है रेपो रेट। रेपो रेट जो होता है वो बैंक रेट से बड़ा रहता है, ठीक? क्योंकि बैंक रेट पर जो हमको पैसा मिला उससे एक्स्ट्रा पैसा हमको चाहिए है, और भले शॉर्ट टाइम के लिए चाहिए है लेकिन चाहिए तो है ना भाई, तो चाहिए है तो वो रेपो रेट इससे बड़ा होगा। अब एकदम इमरजेंसी कंडीशन हो गई तो अपन एमएसएफ के पास जाए तो एमएसएफ क्या होगा, रेपो रेट का भी बड़ा होगा। बातें क्लियर हो गई? ये तीनों के, ये तीनों की बातें आपको समझ में आ गई ना? बस इतना ही मेरा समझाने का मोटो था, यही तीनों होता है जो कॉन्सेप्ट है मेन, ठीक है। चलिए अगला टॉपिक बात करते हैं अपन। अगला टॉपिक जो आता है जो मेरे को आपको बताना था वो है <clears throat> एक कमिटी बनी थी उर्जित पटेल। उर्जित पटेल जी कौन थे? वो थे आरबीआई के गवर्नर थे, ठीक है। उर्जित पटेल जी के हेडिंग में एक कमेटी बनी थी, ठीक है। ये कब बनी थी? 2014 अराउंड का आसपास बनी थी। तो इससे पहले क्या होता था कि आरबीआई का बहुत सारे काम होते थे, ठीक है। इसमें जो मेन चीज अपने को जानना है वो जानेंगे, बहुत सारे पॉइंट्स इन्होंने दिए थे तो वो सब अपने को जानना नहीं, जो अपने काम का है वो जानना है, ठीक है। सबसे पहला चीज इन्होंने कहा था कि जो इन्फ्लेशन होगा, ठीक, इन्फ्लेशन जो होगा उसको आपको टारगेट करना है कितने में, four plus minus two percent में, ठीक है। Four plus minus two percent मतलब फोर माइनस टू होता है टू परसेंट, दो परसेंट से लेके छह परसेंट के बीच में ही इन्फ्लेशन होना चाहिए। जो महँगाई है वो सिक्स परसेंट ऑफ जीडीपी, ठीक है, इतने के बीच में ही होना चाहिए। ये बात क्लियर हो गई। पहले क्या होता था, आरबीआई को बोला जाता था कि आप सब काम करो, आप इन्फ्लेशन भी देखो, आप ग्रोथ भी देखो, आप प्रोडक्टिविटी, मैन्युफैक्चरिंग सब देखो, वो सब नहीं करना। इन्फ्लेशन को आपको एक टारगेट दे दिया गया ये करना है, ठीक है, और ग्रोथ का दे दिया गया। दूसरा पॉइंट होता है, पहले डब्ल्यूपीआई पे फोकस किया जाता था। डब्ल्यूपीआई क्या होता है? होलसेल प्राइस इंडेक्स, ठीक, इसके बारे में अभी बताऊँगा आपको। पहले क्या किया जाता था, होलसेल प्राइस इंडेक्स पे फोकस किया जाता था इन्फ्लेशन को देखने के लिए। अब उसको मना कर दिया गया। अब अपने को कहा गया आप सीपीआई पे फोकस करो। सीपीआई क्या होता है? कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, ठीक है, इस पे अपने को फोकस करने को कहा गया। यहाँ तो बातें क्लियर हो गई आपको। उर्जित पटेल जी की कमेटी ने क्या क्या कहा था वो चीज अपन देख रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। अब इन दोनों के बारे में मैं आपको बताता हूँ।
इन दोनों के बारे में जानने का जो कॉन्सेप्ट है, सबसे पहले अपन लेके चलते हैं डब्ल्यूपीआई। डब्ल्यूपीआई जो कि होता है wholesale price index. Wholesale price price index क्या होता है? मतलब जो एक होलसेल के बारे में बात किया जाए ना, जब बहुत बड़ी कमोडिटीज जो होती है ना, जैसे मान लीजिए कि ये बोरा हो गया आ, क्या बोलते प्याज का, ठीक है, प्याज का बोरा हो गया ये। तो अगर एक बोरा की अपन बात करेंगे तो ये रिटेल वाला प्राइस हो जाएगा। अगर इसी के बदले मैं बोलता हूँ कि सौ बोरा, सौ बोरा होलसेल में खरीदता है ना, वो होलसेलर जो रहता है वो सौ बोरा खरीदता है। तो अगर सौ बोरा की बात की जाएगी तो वो होता है होलसेल। तो इस प्राइस में मान लीजिए कि पिछले साल इसका प्राइस था, सौ बोरा का प्राइस था दस हजार रुपए, और अब इसका प्राइस बढ़ के हो गया है कितना, दस हजार पांच सौ। तो कितना चेंज आया बोलेंगे तो बोलेगा मात्र पांच सौ रुपए का चेंज आया है इसमें होलसेल प्राइस में, ठीक है। ये समझ में आ गया। होलसेल मतलब बहुत बड़ी क्वांटिटी वाली बातें हो जाती है, ठीक है। तो होलसेलर में क्या क्या चीजें आती है आप वो देख लीजिए कि मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट्स वगैरह सब आ जाते हैं, फ्यूल वगैरह सब आ जाता है, फ्यूल, दुनियादारी, ये सब की हमको जरूरत नहीं है। हमको हमको अगर इन्फ्लेशन मतलब महंगाई देखना है तो हमको इन सब की जरूरत नहीं है। ये सब बहुत बड़े लेवल पे, यहाँ पे आपको सिर्फ देख रहा है कि पांच सौ रुपए का चेंज हो रहा है, तो इसके हिसाब से आप तो बोलोगे कि इन्फ्लेशन जो है पहले पिछले साल में महंगाई कम थी, अभी मात्र पांच सौ रुपये बढ़ी है बोरा के हिसाब से, तो हमारे तो उसके हिसाब से एक किलो का देखेंगे तो कुछ प्राइस बढ़ा ही नहीं है, ये चीज बोला जाएगा। इसीलिए इसको ना हटा दिया गया, इसको हटा दिया गया। क्या चीज लेके आया गया अब? Consumer price index. Consumer price index, consumer मतलब रिटेल की बातें करेंगे। अब अपन देखेंगे कि एक बोरा प्याज की जो कीमत है, ठीक है, एक बोरा प्याज की जो कीमत है वो मान लीजिए हजार रुपए थी, ठीक है, या मान लीजिए सौ रुपए थी, सौ से बढ़ के ये हो गया है डेढ़ सौ, ठीक है। तो यहां आप बोलोगे कितना बढ़ा है, पचास रुपए। तो हाँ, यहाँ पे आपको महंगाई दिखती है, छोटी छोटी चीजों में रहती है ना, वो आपको महंगाई दिखाती है कि हाँ यहाँ यहाँ पे चीजें बढ़ी है। अब फ्यूल का आप देखोगे, फ्यूल का तो भाई बड़े इंडस्ट्री वाले का है, मैन्युफैक्चरिंग वाला यूनिट देखोगे तो वो भी इंडस्ट्री वाला चीजें हैं। तो हम जो है ना वो गरीब लोगों लोगों पे जो गरीब लोग जो मेन जिनको देखना है ना उनके ऊपर फोकस नहीं हो पा रहा था, इसलिए सीपीआई को लिया गया। इसके अंदर क्या क्या आता है, ट्रांसपोर्ट आ जाएगा आपका, ठीक है, और क्या आ जाएगा, एजुकेशन आ जाएगा, पढ़ाई वढ़ाई ये सब आ गया। मतलब एक बास्केट ऐसा जो कॉमन इंसान को जरूरत पड़ता है, एजुकेशन की जरूरत पड़ती है हर इंसान कॉमन को, ठीक है, ट्रांसपोर्ट की जरूरत पड़ती है, तो इसमें कितना कितना बढ़ा, इसीलिए ये चीज को सीपीआई कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है इसको एक्सेप्ट किया गया और डब्ल्यूपीआई को रिजेक्ट कर दिया गया। बातें क्लियर हो गई आपको, ये दोनों चीज समझ में आ गया। डब्ल्यूपीआई मतलब होलसेल, मतलब बहुत बड़ी क्वांटिटी में, और सीपीआई मतलब कंज्यूमर, छोटी रिटेल वाली बातें करते हैं। तो हम छोटी बातें करेंगे तब हमको समझ में आएगा कि कितनी महंगाई बढ़ी हुई है, ठीक है, समझ में आ गई बातें आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं।
हाँ, गर्मी बहुत है, चलिए कोई बात नहीं। अब अपने को आज का आखिरी टॉपिक देखना है। जो आखिरी टॉपिक है वो मैं आपको <clears throat> एमसीक्यू पर्पस से बता रहा हूँ, ठीक है, एमसीक्यू के पर्पस से बता रहा हूँ। अपने को मनी टाइप्स देखना है, कितने टाइप के मनीज होते हैं, ठीक, मनी टाइप्स। आप ये मेरे को याद है यूपीएससी का क्वेश्चन एक बार था ये कि कौन सा इनमें से नैरो मनी है, कौन सा ब्रॉड मनी है, ये चीज आपको जानना पड़ता है। आप बस समझ के चलिए, दिमाग में बैठा के चलिए, ठीक है। एम वन में अगर मैं लेता हूँ, ठीक है, एम वन मैं यहाँ लिख देता हूँ। एम वन क्या होता है, एम वन के अंदर में क्या आता है, करंट अकाउंट आ जाएगा, सेविंग्स अकाउंट आ जाएगा, डिमांड ड्राफ्ट वगैरह ये सब चीजें आ जाएगी, ठीक है। अब नैरो और पहले वो आपको समझना, ठीक ठीक ठीक, वो समझना जरूरी है। नैरो क्या होता है, नैरो मनी मतलब सबसे ज्यादा लिक्विड, मतलब लिक्विड मतलब समझ गया ना, कैश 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 वाला आइटम, गोल्ड वगैरह आइटम ये सब रहेगा तो उसको बोलते हैं, टाइम वाइम वाला आइटम नहीं रहता है इस पे। और ब्रॉड मनी मतलब हो जाएगा कि लिक्विड कम रहेगा वो और दुनिया भर की टाइम वाइम वाली चीजें वो सब ज्यादा रहेंगी, ठीक है, लेस लिक्विड। बातें क्लियर हो गई आपको यहाँ तक, लेस लिक्विड रहेगा ये। तो एम वन जो होता है ये सबसे ज्यादा नैरो होता है, मैं यहाँ पे एन लिख देता हूँ, ठीक। एम वन जो होता है वो सबसे ज्यादा नैरो होता है क्योंकि इसमें क्या क्या आते हैं, करंट अकाउंट आते हैं, सेविंग्स अकाउंट्स आते हैं और डिमांड, डिमांड ड्राफ्ट वगैरह आते हैं। ये सब एकदम लिक्विड वाले आइटम्स हैं, तो ये एकदम ज्यादा लिक्विड हो गया और सबसे ज्यादा नैरो एम वन हो गया, ठीक है। यही अगर अपन बात करते हैं, यही अगर अपन बात करते हैं एम थ्री की, ठीक है, एम थ्री, एम थ्री को अगर आप ऐसे लिखते हैं, ठीक है, तो ये सबसे ज्यादा ब्रॉड मनी हो जाता है, सबसे ज्यादा ब्रॉडेस्ट मनी। ब्रॉडेस्ट मनी क्यों? क्योंकि एम वन मतलब करंट अकाउंट हो गया, सेविंग्स अकाउंट्स हो गया, डिमांड ड्राफ्ट हो गया, उसके साथ में इसमें टाइम लायबिलिटी भी ऐड हो जाती है। टाइम लायबिलिटी में क्या क्या चीजें आती है, एफडी आती है, आरडी वगैरह सब आती है, ये सब ऐड कर देंगे तो ये अपना बन के आ जाता है एम थ्री, ठीक है। अब इसको आपको याद रखने का सबसे अच्छा तरीका है, थ्री है, एक डंडा खींच दो, क्या बन जाएगा, बी बन जाएगा, बी मतलब ब्रॉड मनी। बातें क्लियर, बस इतना समझना है आपको। और थ्री के जस्ट अपोजिट में एम वन रहता है, ऑल्टरनेट आप चलते रहिएगा, ठीक। एमसीक्यू के लिए आपको बस मार्क करना है, समझ में आता है ठीक है, नहीं तो रट लो, इसको मार्क ही करना है आपको और कुछ नहीं है, ठीक है। बातें क्लियर हो गई यहाँ तक। एम वन की बातें हमने बता दी, सबसे नैरो होती है, बी, एम थ्री की वैल्यू मैंने बता दी सबसे ज्यादा ब्रॉड होती है, ठीक है।
अब, अब आती है एम टू के बारे में। एम टू मतलब एम वन में अगर मैं कुछ प्लस करता हूं, क्या प्लस करूंगा, अगर पोस्ट ऑफिस के जो सेविंग्स है, ठीक है, आपको पता होगा पोस्ट ऑफिस वगैरह में सेविंग्स अकाउंट्स रहते हैं, जो पुराने जमाने के लोग रहते थे वो पोस्ट ऑफिस में अकाउंट खोल के बैठते थे। तो अगर पोस्ट ऑफिस के सेविंग्स को इसमें ऐड कर दिया जाएगा, मतलब करंट अकाउंट, सेविंग्स अकाउंट्स और डीडी को ऐड कर दिया जाएगा, तो ये सॉरी पीएस लिख दिया मैंने, ये होगा पोस्ट ऑफिस, ठीक है, पोस्ट ऑफिस के सेविंग्स होगा तो वो क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा M three, sorry M two, ये बन जाएगा एम टू। बातें क्लियर है यहां तक? ये बन जाएगा एम टू, ठीक, समझ में आ गया आपको। अब चौथी बात होती है एम फोर, यही तो बच गया ना अब, यही तो बच गया। अब दुनियादारी के आप सब चीज को ऐड कर दो, एम वन को ऐड कर दो, ठीक है, करंट अकाउंट ऐड कर दिया, सेविंग्स अकाउंट ऐड कर दिया, डीडी ऐड कर दिया, ठीक है चलो। अब उसके बाद टाइम लायबिलिटी भी ऐड कर दिया, तो क्या हो जाएगा, M one plus time liability, या आप इनडायरेक्ट मतलब डायरेक्टली इसको ऐसा लिखो एम थ्री, ठीक है, एम थ्री में अगर मैंने प्लस कर दिया, एम थ्री में मैंने प्लस कर दिया पोस्ट ऑफिस, पोस्ट ऑफिस, अब इसमें खाली सेविंग्स था, पोस्ट ऑफिस के साथ कुछ और चीजें भी उसमें ऐड हो जाएंगी, जैसे वहां पे भी अकाउंट मतलब कुछ F D R D type का दुनिया भर, दुनिया भर का होता है, किसान विकास पत्र वगैरह सब होता है, वो भी टाइम लायबिलिटी होती है एक तरीके से, वो सबको ऐड कर दिया जाएगा एम थ्री प्लस टोटल, तो वो क्या आ जाएगा, एम फोर आ जाएगा। आपको मैं बता रहा हूं ये बहुत कचरा चीज है, बिल्कुल पढ़ने का मन नहीं करता है इसको, मेरे को भी नहीं मन किया था, इसको छोड़ दो, इसको छोड़ दो। आपको एक चीज समझ में आ गया, ये नैरो है, ये सबसे ज्यादा ब्रॉड है, ठीक है, इतना बस आपको जानना था, वो आप जान चुके हो, ठीक है, कोई दिक्कत। और यही चीज अगर बोला जाएगा कि आप लिक्विडिटी के हिसाब से जमाइए, आपको दे दिया जाएगा M one, M two, M three, M four के हिसाब से जमाइए, तो सबसे ज्यादा लिक्विड क्या होता है, सबसे ज्यादा नैरो कौन सा होता है, वो आपको पता चल गया एम वन होता है, ठीक है, ये सबसे ज्यादा लिक्विड हो गया। सबसे कम लिक्विड कौन सा होता है, सबसे कम लिक्विड होता है बी, ठीक, बी ये कौन सा है, एम थ्री, तो एम थ्री आप यहां लास्ट में लिख दो, एम थ्री लास्ट में लिख दिया बस। और उसके बीच में आपको समझना है तो ये वाली एम टू जो हो जाएगा वो बीच में आ जाएगा, ठीक है, और एम थ्री यहाँ, एम फोर यहाँ पे आ जाएगा। तो आप ये नंबर ही याद कर लो एक तरीके से, वन टू फोर थ्री हो जाएगा, बात खत्म। क्या नंबर याद करना है, वन टू फोर थ्री। अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आता है तो बहुत कचरा से चीज है, बिल्कुल समझ में नहीं आता है। चलिए आज का LECTURE अपन यहीं वाइंड अप करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होंगी चीजें, और ये वाला कॉन्सेप्ट क्या एमसीक्यू में आता है, इसीलिए मैंने इसको एक बार आपको बता दिया। बाकी चीजें तो आपको उम्मीद करता हूँ मजा आई होगी। चलिए फिर अगले LECTURE के साथ अपन मिलते हैं कल या परसों, जो भी होगा जैसा भी होगा LECTURE डाल दिया जाएगा, आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी। चलिए फिर तब तक के लिए धन्यवाद।